अगर आप एक iPhone करीदना चाहते हैं लेकिन आपका budget हाई नहीं है तो बहुत जल्द आपका इंतजार खतम होने वाला है क्योंकि Apple ने iPhone SE 4 की production पर काम करना शुरू कर दिया है और बहुत जल्द इसके market में launch होने की उमीद की जा रही है माना जारा है कि iPhone SE के पुराने model की तुलना में iPhone SE 4 में डिस्प्ले बड़ा मिलने वाला है इस बार यूजर्स को SE 4 में 6.1 इंच का डिस्प्ले मिलेगा Tech or Gadgets की जानकारी रखने वाली एक्सपर्ट मिंची क्यू ने ट्वीट करके ये कहा है कि उनका नुमान है कि Apple ने हाली में iPhone SE पर फिर से काम शुरू कर दिया है कंपनी अपने नए model की डिस्प्ले में बड़ा बदलाव देने वाली है इस बार iPhone SE 4 में LCD की बजाए OLED दिस्प्ले मिलने वाला है को ने ये भी बताया है कि नया iPhone SE 4 4NM प्रोसेस और साथ ही ये 5G-based band चिप के साथ आएगा ये चिप सेट सब 6 GHz को सपोर्ट करेगा उन्होंने ये भी कहा है कि iPhone SE 4 के बड़े पैमाने पर उत्पादन अगले साल के पहले ही quarter में सुचारू रूप से हो जाएगा और iPad और Apple Watch से जल्दी Qualcomm के base band शिप को भी हटा दिया जाएगा आपको iPhone SE 4 की खबर कैसी लगी मुझे comment section में ज़रूर बताईएगा और ऐसी तमाम वीडियोस को देखने के लिए देखते रहे हैं इंडिया टीवी चेक विल्स